A very warm welcome indeed to all the future company secretaries in the mission series of financial management. लीजिए हम आ गए एक नए चैप्टर के साथ आपके आने वाले एग्जाम की प्रिपरेशन को, स्ट्रैटेजी को और इफेक्टिव बनाने। पर आगे बढ़ने के पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो फटाफट इसे Subscribe कर लें, because इससे बेहतर कंटेंट आपको और कहीं पर भी नहीं मिलने वाला। अब चलिए बात कर लेते हैं थंब रूल्स को लेकर सेशन के बारे में, जो कि ऑलरेडी आप जानते हैं कि जो नोट्स मैं रेफर करूंगा रिवीजन के दौरान आपको उसमें से कुछ भी लिखने का दरकार नहीं पड़ेगा। ये पूरा का पूरा नोट इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में एज अ लिंक दिया हुआ है। तो जैसे ही आप लेक्चर देखना शुरू करते हैं, लिंक से डाउनलोड कर ले डॉक्यूमेंट और डॉक्यूमेंट रेफर करें लेक्चर को देखते वक्त। सर क्या इस चैप्टर में भी हम लोग पहले दो चैप्टर की तरह थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों कवर करेंगे? The answer is yes. हम इंपॉर्टेंट थ्योरी, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स, फॉर्मूलाज सब रिवाइज करेंगे ताकि हम जल्द से जल्द इस चैप्टर को कवर कर पाएं। तो चलिए without wasting any more time, rough paper हाथ के पास रख लें ताकि हम फॉर्मूला एंड इंपॉर्टेंट वर्ड्स को लिखकर प्रैक्टिस कर सकें और साथ में कैलकुलेटर को रखना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं द चैप्टर कैपिटल स्ट्रक्चर। जैसा कि मैंने आपको बताया था अपने रेगुलर क्लास में कि जैसा खाना इंपॉर्टेंट है जिंदा रहने के लिए, food is important for survival, वैसे ही बिजनेस के लिए पैसा इंपॉर्टेंट है और पैसा के साथ साथ capital structure is also very important. अगर आप हमारे रेगुलर क्लास के बच्चे हैं, आपको याद होगा I have talked about food और डाइट, यानी एक डाइट परफेक्ट होना, अच्छे होने से बॉडी हेल्दी होती है, फिट रहती है। वैसे ही अगर एक कैपिटल स्ट्रक्चर अच्छे से बनाया जाए, ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर अचीव किया जाए, तो भैया कंपनी का सर्वाइवल भी अच्छा होगा, कंपनी फिट रहेगी, कंपनी ग्रो करेगी। यानी अगर कोई आपसे कहे कि भैया capital structure is important for the survival of the business, for the survival of the company, the answer is yes, capital structure is important for the survival of the business. तो देखिए क्या कहता है, हमें अचीव करना है एक ऑप्टिमम कैपिटल स्ट्रक्चर। ये जो वर्ड ऑप्टिमम है नया बिल्कुल नहीं है बच्चा, डिविडेंड पॉलिसी में देखा है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल में भी इसके बारे में जगह-जगह बात करी है। ऑप्टिमम लेवल का क्या मतलब हुआ? ऑप्टिमम लेवल का मतलब हुआ the level at which we get the maximum price per share, यानी valuation of the company, valuation of the firm maximum आएगा इस लेवल पे, तभी उसे हम ऑप्टिमम लेवल कहते हैं।
जैसा कि ऑलरेडी डिस्कस्ड है, capital structure is just like our food diet plan. Shortage of capital is also not good, excess of capital is also not good. अब एक्सेस ऑफ कैपिटल गुड क्यों नहीं है? बिकॉज कैपिटल, पैसा फ्री में नहीं आता। अगर आप एक्सेस कैपिटल लेकर रखते हैं, अगर एक्सेस कैपिटल लेकर रखते हैं तो क्या पूरा का पूरा इस्तेमाल कर पाएंगे? तो क्या पूरा का पूरा इस्तेमाल कर पाएंगे? The answer is no. Sir अगर हम एक्सेस रखते हैं तो पूरा का पूरा इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, आइडल कैश पड़ा होगा, आइडल कैश पड़ा होगा, और जब कैश आइडल पड़ा है उससे रिटर्न नहीं आ रहा, पर कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो लगेगा, because capital never comes free. आपने जहां से भी पैसा लिया है उसको क्या मतलब है कि आपने एक्सेस कैपिटल लेकर उसके कैपिटल को आइडल छोड़ रखा है। उसने आपको पैसा दिया, उसको रिटर्न में चाहिए कमाई, यानी कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो एक्सेस कैपिटल लोगे तो नुकसान है, बिकॉज यूज नहीं कर पाओगे, रिटर्न नहीं आएगा, पर कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो लगेगा। अगर शॉर्टेज ऑफ कैपिटल की बात करें, यानी 100 का रिक्वायरमेंट, सेकंड वाले केस में 100 का रिक्वायरमेंट है पर तुम 70 ही ले रहे हो। माय क्वेश्चन इज, क्या तुम जस्टिफाई कर रहे हो? The answer is no. Sir अगर एक बॉडी को 100 खाने की जरूरत है, अगर आप 70 ही खा रहे हैं तो क्या पूरा बॉडी को पोषण मिल रहा है? The answer is no. आप कमजोर हो जाएंगे, वीक हो जाएंगे। वैसा ही कंपनी के केस में है, जितना कैपिटल का रिक्वायरमेंट है, जितना कैपिटल स्ट्रक्चर होना चाहिए, अगर आप अंडर रखते हैं तो एक टाइम ऐसा आएगा कि भैया आपका दिवाला निकल जाएगा, आप खत्म हो जाएंगे। आइए नीचे, सबसे इंटरेस्टिंग चीज बैलेंस शीट आपके सामने है। तो कैपिटल स्ट्रक्चर में equity capital, preference capital, debenture and loan आता है। अगेन कैपिटल स्ट्रक्चर दो तरीके के होते हैं, दो पार्ट होते हैं उसमें, एक इक्विटी होता है, एक डेट होता है। जानते हैं आप, एक इक्विटी होता है, एक डेट होता है। इक्विटी का मतलब अंदर की बात, internal source of funding, cost of capital में रिवाइज किया था ना। डेट कैपिटल यानी borrowed fund, external source of funding. नीचे आ जाइए, again this chapter is from the long term purpose, एकदम दिमाग में सेट है। सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अगर 12 महीना या उससे ज्यादा का है तो लॉन्ग टर्म हुआ, विद इन 12 मंथ्स हुआ तो शॉर्ट टर्म हुआ। कैपिटल स्ट्रक्चर का डेफिनेशन क्या है? Breakup of the capital employed, breakup of the capital employed यानी टोटल कैपिटल है 130। ध्यान दो बच्चा एकदम गौर से, टोटल कैपिटल है 130, और अगर इस 130 का मैं ब्रेकअप बताऊं, 50 इक्विटी, 30 प्रेफरेंस, 20 डिबेंचर, 30 बैंक लोन, तो ये 50, 30, 20 और 30 क्या हुआ सर? कैपिटल स्ट्रक्चर है। टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड 130 था, उसका ब्रेकअप अगर करने जाएं तो कैपिटल स्ट्रक्चर सामने आ गया। आइए नीचे, internal source of financing, internal source of capital यानी equity capital, external source of capital यानी बोरोड फंड, यानी बाहर के लोग पैसा दे रहे हैं, तो बाहर का आदमी जब पैसा देगा वो रिस्क थोड़ी लेगा, वो तो उधार देगा ना। कॉस्ट ऑफ कैपिटल में इसके बारे में हमने बात करी थी। तो इंटरनल सोर्स में आएगा रिटेन्ड अर्निंग्स यानी सेविंग्स, इक्विटी, प्रेफरेंस, एक्सटर्नल में आएगा bank loan, debenture, other term loan. Take 30 seconds time, फटाफट इस पेज को रिवाइज करें and your time starts now. फटाफट आ जाइए गाइस, जल्दी जल्दी रिवाइज करें। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले पेज के तरफ। अब बात करते हैं कन्वर्टेबल डिबेंचर के बारे में। जैसा कि नाम बताता है कन्वर्टेबल यानी जो कन्वर्ट हो जाए। कन्वर्टेबल डिबेंचर का मतलब है ऐसा डिबेंचर जो एक टाइम पीरियड के बाद या किसी कंडीशन के सेटिस्फाई होने पे, I am repeating, एक ऐसा डिबेंचर जो एक टाइम होने के बाद या एक कंडीशन के सेटिस्फाई होने पे इक्विटी में कन्वर्ट हो जाएगा। नीचे आते हैं straight away on types of capital structure. Regular class में मैंने आपको बताया था ना कि जो बेस होता है, जो एकदम बेस होता है वो किस चीज का बना होता है, याद आया क्या? जो बेस होता है वो इक्विटी का बना होता है। यानी अगर आप ये थंब रूल याद रखेंगे, टाइप्स ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर में चाहे हॉरिजॉन्टल बोले, वर्टिकल बोले, पिरामिड स्ट्रक्चर बोले, इन्वर्टेड पिरामिड बोले, कहीं पर भी डेफिनेशन में दिक्कत नहीं आएगी। जस्ट आपको डायग्राम सोचना है और आप आराम से डेफिनेशन लिख पाएंगे। तो हॉरिजॉन्टल, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये वो डायग्राम है, हॉरिजॉन्टल एक लाइन। तो आपने क्या पढ़ा था सर, बेस है इक्विटी, तो हॉरिजॉन्टल में बेसी लाइन है तो यानी पूरा का पूरा इक्विटी का बना है। क्या इसमें लोन कंपोनेंट है? The answer is no. क्या इसमें फाइनेंशियल लेवरेज का एडवांटेज है? The answer is no. ये किस चीज का बना है सर? मेजरली इक्विटी और ज्यादा हुआ तो रिटेन्ड अर्निंग्स। मेजरली इक्विटी, ज्यादा हुआ तो रिटेन्ड अर्निंग्स। वर्टिकल में आ जाइए। वर्टिकल का मतलब स्टैंडिंग लाइन, इसका नीचे का बेस छोटू सा इक्विटी का होगा, ये जितना ऊपर बढ़ेगा बेस तो नीचे ही होगा, बेस थोड़ी बड़ा हो जाता है। तो इक्विटी का बेस है, स्मॉल कंपोनेंट ऑफ इक्विटी है, ऊपर जितना एक्सपैंड करेगा वो ज्यादातर डिबेंचर का होता है। यानी बेस इत्तू सा होगा, बेस ज्यादा बड़ा होता नहीं है। बेस किसका है? इक्विटी का है। ऊपर जितना बढ़ेगा ये आपका in the form of debt बढ़ेगा। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि सर नीचे अगर बेस थोड़ा सा है और ऊपर बढ़ाते रहेंगे तो ये तो अनस्टेबल होगा सर, ये तो गिर जाएगा। एकदम सही, this is highly unstable structure. और इन इक्विटी को रोक के रखने के लिए हमारा डिविडेंड पे आउट हाई होता है, because अपने इक्विटी शेयर होल्डर को पैसा देते रहेंगे, थोड़े से है ना, भाग गए तो डर से, अगर पैसा देते रहेंगे तो अगला रुकेगा, अगला वेट करेगा। अब आते हैं अगले पार्ट में, that is pyramid shaped capital structure. जैसा आप डायग्राम देख पा रहे हैं, ट्रायंगल जैसा है, नीचे का बेस होता है तो इक्विटी और रिटेन्ड अर्निंग नीचे आ गया। सर पिरामिड स्ट्रक्चर सुंदर देखने में लग रहा है, एक बैलेंस वे में चल रहा है, इक्विटी कंपोनेंट भी है, लोन कंपोनेंट भी है, अच्छा लगा देखकर, एकदम बढ़िया। यानी यहां पर बैलेंस है इक्विटी और डिबेंचर्स का, यानी लोन कंपोनेंट का, पिरामिड जैसा दिखता है, यानी यहां पर स्टेबिलिटी ज्यादा है। द मोस्ट स्टेबल स्ट्रक्चर जो है यही वाला है। आइए इन्वर्टेड पिरामिड में ऑलरेडी जानते हैं नीचे का बेस होता है, यानी इक्विटी इत्तू सा है, ज्यादा क्या है, डेट कंपोनेंट। सर ये भी तो स्टेबल नहीं रह पाएगा, बिकॉज बेस अगर नुकीला है, इन्वर्टेड पिरामिड है, टिकेगा नहीं। तो सबसे स्टेबल स्ट्रक्चर कौन सा हुआ? सर सबसे स्टेबल स्ट्रक्चर हुआ आपका पिरामिड स्ट्रक्चर। सर उसके बाद हॉरिजॉन्टल को हम लोग देख सकते हैं, पर हॉरिजॉन्टल कैपिटल स्ट्रक्चर में सिंस सिर्फ इक्विटी है, डेट कंपोनेंट नहीं होता, यानी फाइनेंशियल लेवरेज का एडवांटेज नहीं ले रहे हैं। आपको पता है ना, डेट लेने से, इंटरेस्ट पेमेंट करने से Interest is a tax deductible expense, tax का लायबिलिटी कम हो जाता है, यानी we are taking advantage of financial leverage. और जब आपके कैपिटल स्ट्रक्चर में लोन कंपोनेंट नहीं है, उधार कंपोनेंट नहीं है, it means lack of financial leverage, it means lack of financial leverage. Take 30 seconds time, फटाफट टाइप्स ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर को रिवाइज कर लें। जो बच्चे पहली बार इस चैप्टर को देख रहे हैं, बच्चा मिशन सीरीज का मतलब है रिवीजन करवाना, ये रेगुलर क्लास के तरह नहीं है। तो अगर आपको लग रहा है हम जल्दी जल्दी जा रहे हैं, तो बेटा यानी इस चैप्टर को अभी भी आपने ठीक से नहीं किया। हम एक ही क्लास के अंदर में इंपॉर्टेंट पार्ट्स, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट को रिवाइज कर कर नेक्स्ट चैप्टर की तरफ चले जाएँगे। तो अगर आप पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं, पहली बार इस चैप्टर को देख रहे हैं, तो ये आपके लिए नहीं बना। It is purely meant for revision purpose. फटाफट गो थ्रू करें guys types of capital structure. अब आते हैं अगले पार्ट में। बच्चा कहेगा सर कैपिटल स्ट्रक्चर को देखकर क्या कोई आदमी कुछ कंक्लूजन निकाल सकता है? क्या कैपिटल स्ट्रक्चर बहुत सारी कहानियाँ बताता है, स्ट्रैटेजी के बारे में बताता है, अप्रोच ऑफ द बिजनेस के बारे में बताता है? The answer is yes. Capital structure देखकर आपको कई सारी चीजें पता चलती हैं। सबसे पहला, फर्म की स्ट्रैटेजी क्या है, क्या वो इक्विटी पे डिपेंडेंट है या वो लोन कंपोनेंट डिपेंडेंट है, फर्म कितना रिस्क लेना चाहता है। अगर कोई फर्म के कैपिटल स्ट्रक्चर में लोन कंपोनेंट ज्यादा है, सिग्निफिकेंट है, तो रिस्क ज्यादा है। आप तो ऑलरेडी जानते हैं कि अगर सर आप लोन कंपोनेंट बढ़ाइएगा तो इंटरेस्ट कंपोनेंट बढ़ेगा, और इंटरेस्ट कंपोनेंट कहता है आप बिजनेस करें ना करें, कमाई हो ना हो, प्रॉफिट हो ना हो, आपको इंटरेस्ट पेमेंट तो करना पड़ेगा। It is the most secured part of capital structure, वहाँ पर आप अवॉइड नहीं कर सकते। तो स्ट्रैटेजी के बारे में पता चला, रिस्क प्रोफाइल के बारे में पता चला। आ जाइए नीचे अगले पेज में आप देखेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर। सबसे पहला क्या हुआ जो मैंने बताया, फर्म का स्ट्रैटेजी के बारे में आइडिया लगा। नंबर 2, सर कंपनी का रिस्क प्रोफाइल समझ में आया, क्योंकि अगर ज्यादा लोन कंपोनेंट होगा, interest component will be high, यानी द फर्म का टोटल स्ट्रक्चर रिस्की है। नंबर 3, सर टैक्स मैनेजमेंट टूल के बारे में आइडिया लगता है, बताया ना इसके बारे में, फाइनेंशियल लेवरेज को लेकर। तो आप जब कैपिटल स्ट्रक्चर देखते हैं आपको आइडिया लग जाएगा इसका टैक्स मैनेजमेंट प्लानिंग कैसा है।
अब आते हैं the most important part, capital structure versus financial structure. अगर आप पुराने एडिशंस देखें या माइट भी कुछ नए एडिशंस में भी मैंने देखा था, इस पर्टिकुलर टॉपिक पे 2 से 3 पन्ना लिखा है, पर 2 से 3 पन्ने का दरकार ही नहीं है। जो आप स्क्रीन में देख रहे हैं, अगर आपको इतना पता है वो 3 पन्ने के बराबर है, यानी बेकार का मेहनत नहीं करना पड़ेगा। हार्डवर्क अच्छा है, पर यहां पर हम स्मार्ट वर्क करेंगे। तो आइए देखते हैं हम लोग क्या बात करने वाले हैं। Financial structure, financial structure minus current liability equals to capital structure. Please pay attention, quick revision में काम आएगा। आपको पता है current liability represents short term, long term नहीं होता, शॉर्ट टर्म होता है। Capital structure represents long term and financial structure में से अगर शॉर्ट टर्म माइनस कर दें तो अब आता है कैपिटल स्ट्रक्चर। यानी एक बात तो क्लियर हो गया कि फाइनेंशियल स्ट्रक्चर में सर लॉन्ग टर्म भी होता है, शॉर्ट टर्म भी होता है, यानी फाइनेंशियल स्ट्रक्चर ज्यादा बड़ा है compare to capital structure. Financial structure में शॉर्ट टर्म भी है, लॉन्ग टर्म भी है। करंट लायबिलिटी शॉर्ट टर्म है सर, कैपिटल स्ट्रक्चर में नहीं आता, और कैपिटल स्ट्रक्चर लॉन्ग टर्म है। तो हमने यहां पे क्या सीखा sir? Financial structure minus current liability equals to capital structure. Financial structure में लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म दोनों आता है, करंट लायबिलिटी शॉर्ट टर्म होता है, capital structure long term perspective से है। तो बड़ा कौन सा हुआ, ब्रॉडर कौन सा हुआ सर? फाइनेंशियल स्ट्रक्चर ब्रॉडर है in comparison to capital structure. यानी हमने ये तीनों भी रिवाइज कर लिया। गिव अ रीडिंग गाइस, एकदम ध्यान से, अभी अभी हमने डिस्कस किया है वाला पार्ट, एकदम गौर से देखिए, दिमाग लगाएं, एकदम ध्यान से गाइस। अब आते हैं to the most important part of this chapter, जहां के बेसिस पे मैक्सिमम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं। हम रिवाइज करने वाले हैं इनकम स्टेटमेंट का द मोस्ट पॉपुलर फॉर्मेट। फटाफट व्हाइट पेपर पेन निकाल लीजिए और जैसे साथ में मैं आपको बोलते जाता हूं आप भी लिखकर प्रैक्टिस करें। एक ही बार करेंगे बट सॉलिड तरीके से करेंगे। लिखिए फटाफट, निकाल लीजिए paper and a pen. Sales minus variable cost gives you contribution. Sales minus variable cost gives you contribution. Contribution minus fixed cost gives you operating cost और EBIT.
फटाफट करिए guys. Sales minus variable cost gives you contribution, contribution minus fixed cost gives you EBIT, ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट होगा। EBIT, EBIT minus interest gives you EBT यानी earning before tax, and earning before tax minus tax gives you EAT, that is earning after tax, और PAT, that is profit after tax. यानी अर्निंग बोले प्रॉफिट बोले, from this chapter's point of view बात एक ही है। याद आया क्या? रेगुलर क्लास का डिस्कशन दिमाग में सेट है, एक बार लिखा आपने, चलिए लास्ट टाइम साथ में रिपीट करते हैं। Sales minus variable cost gives you contribution, contribution minus fixed cost gives you EBIT, it is earning before interest and tax. Earning before interest and tax minus interest gives you EBT or PBT, that is earning before tax or profit before tax. EBT minus tax gives you EAT or PAT, that is earning after tax or profit after tax. Straight away आते हैं attributes of a well planning capital structure: return, risk, flexibility. Return, risk, flexibility. नीचे चले आइए guys. Designing of a capital structure, सबसे पहला है कैपेसिटी, यानी औकात जितनी हो उतना ही कैपिटल स्ट्रक्चर को बढ़ाना चाहिए। अगर आपकी औकात कम लोन लेने की है, इंटरेस्ट कम दे पाइएगा, तो हीरो क्यों बनते हैं, जबरदस्ती बढ़ा क्यों रहे हैं लोन कंपोनेंट, इक्विटी पे कंसंट्रेट क्यों नहीं करते। कंट्रोल, आपको अच्छे से पता है इक्विटी वालों के पास वोटिंग राइट्स होती है, they actually manage the entire affairs of the company. तो अगर आपको अपना कंट्रोल छोड़ना नहीं है, छूटने नहीं देना, तो कैपिटल स्ट्रक्चर को केयरफुली डिजाइन करना पड़ेगा ताकि मेजॉरिटी ऑफ इक्विटी का स्टेक आपके पास रहे, आपका पोजीशन डाइल्यूट ना हो जाए। नंबर तीन, फंक्शनल, यानी जो भी कैपिटल स्ट्रक्चर आप बना रहे हैं that has to be active and functional. ऐसा ना हो कि आपने कैपिटल स्ट्रक्चर बनाया और वो फंक्शनल नहीं हो पा रहा, इस्तेमाल, इंप्लीमेंट, एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा। नंबर चार, फ्लेक्सिबल। आज के दिन आप जानते हैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड कितना डायनामिक है, कल क्या होगा परसों क्या होगा आपको पता ही नहीं है। तो अगर आपका कैपिटल स्ट्रक्चर एकदम स्टैटिक है, रिजिड है, चेंज नहीं कर सकते as per the market requirement, external factor, as per the internal factor, तो भैया सर्वाइव कैसे करोगे? तो आपका जो कैपिटल स्ट्रक्चर है has to be flexible and dynamic. At last but not the least, the fifth number point, आपका capital structure should be in compliance with rules, laws and regulation. यानी लॉ में जैसा लिखा है कैपिटल स्ट्रक्चर वैसा ही होना चाहिए, वही प्रोसेस होना चाहिए, अपने मन से आप कुछ भी नहीं कर सकते। यानी designing of a capital structure वाला पार्ट डन एंड डस्टेड।
नीचे आ जाइए, optimum capital structure. Optimum level के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया। ऑप्टिमम लेवल का मतलब हुआ the level at which we get the maximum price per share, जहां पर valuation of the company maximum होती है। ऑप्टिमम लेवल का एक और डेफिनेशन है विच सेज जहां पर कॉस्ट ऑफ कैपिटल, जहां पर कॉस्ट ऑफ कैपिटल मिनिमम आता है, जहां पर कॉस्ट ऑफ कैपिटल मिनिमम आता है। Is that clear? अब अपने आते हैं स्ट्रेट अवे ऑपरेटिंग लेवरेज के फॉर्मूला के तरफ। एक बात याद रखिएगा, कंबाइंड लेवरेज का फॉर्मूला क्या है बच्चा, एकदम फट से याद होगा, operating leverage into financial leverage. Combined leverage का <coughs> सॉरी फॉर्मूला है operating leverage into financial leverage. मेरा अगला सवाल, मान लो क्वेश्चन में पूछता है degree of financial leverage, degree of operating leverage, डर जाएंगे क्या? बिल्कुल नहीं सर। चाहे वो ऑपरेटिंग लेवरेज बोले, चाहे वो डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज बोले, फाइनेंशियल लेवरेज बोले या डिग्री ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज बोले, बात एक ही है, डरने का कुछ भी नहीं है। तो पहला फॉर्मूला क्या रिकॉल किया sir? Combined leverage equals to financial leverage into operating leverage. आज इधर सर ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला है कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी, फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला है ईबीआईटी बाय ईबीटी। एक बार साथ में रिपीट करेंगे बच्चा। सबसे पहले ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला क्या जाना, contribution by EBIT. Financial leverage का formula EBIT by EBT. Combined leverage का formula operating leverage into financial leverage. Degree of financial leverage बोले तो फाइनेंशियल लेवरेज है, डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज बोले तो ऑपरेटिंग लेवरेज है। फटाफट व्हाइट पे-, व्हाइट पेपर पेन निकाल लीजिए, रफ पेपर निकाल बच्चा, ओ एल एफ एल। तो ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला हमने पहले क्या याद किया, contribution by EBIT. Financial leverage का क्या याद किया, ईबीआईटी बाय ईबीटी। अब आते हैं कंबाइंड लेवरेज में। सर इजी है, operating leverage into financial leverage, यानी ऑपरेटिंग लेवरेज को एक्सपैंड करो। ऑपरेटिंग लेवरेज का formula contribution by EBIT into EBIT by EBT. इस फॉर्मूला में ईबीआईटी ईबीआईटी कट गया। एक बात हमेशा याद रखना, फॉर्मूला याद करने का टेक्निक, फॉर्मूला में दोनों में से एक में जो डिनोमिनेटर होगा दूसरे वाले में न्यूमरेटर होगा, तभी वो कटता है। अगर ये चीज क्लैरिटी है, फॉर्मूला याद रखना will be easy. यानी यहां पर हमने क्या देखा सर, ऑपरेटिंग लेवरेज में ईबीआईटी डिनोमिनेटर में था, फाइनेंशियल लेवरेज में न्यूमरेटर में था, इसीलिए कट गया। यानी जिस बच्चे को याद रह जाएगा ये वाला फंडा, फॉर्मूला याद रखना वुड बी इजी। तो यानी अल्टीमेटली कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी। अब बच्चा कहेगा कि सर एग्जाम में क्या करें, डायरेक्टली कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी लिख दे कंबाइंड लेवरेज का, या जैसा आपने तोड़ के दिखाया वैसा करें। देखो बॉस, एमसीक्यू होता तो टेंशन की बात ही नहीं थी, जिनका एमसीक्यू है टेंशन की बात ही नहीं थी, because डायरेक्टली आंसर में टिक्की लगाना है। पर जब सब्जेक्टिव पेपर है, मेरी मानो, मेरा सजेशन अगर लो तो पूरा एक्सपैंड करके प्रॉपर तरीके से लिखो, ताकि कहीं पर भी नंबर काटने का मौका ना मिले, ताकि कहीं पर भी नंबर काटने का मौका ना मिले। ये बात याद रखना। फटाफट आ जाओ, जितना फॉर्मूला लिखा है, टेक वन मिनट का टाइम, रफ पेपर में देखकर लिखो, प्रैक्टिस करो, ताकि लेक्चर के साथ ही ये तुमको याद हो जाए। फटाफट हाथ चलाओ गाइस, कंट्रीब्यूट, फटाफट लिखिए, लिखकर प्रैक्टिस करिए, फिर आगे चलेंगे। लिख के प्रैक्टिस कर रहे हैं तो जो बच्चे अभी ज्वाइन किए हैं, मैं आपको बता दूं, जो डॉक्यूमेंट मैं लेक्चर के दौरान रेफर कर रहा हूं वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो लिखने का कोई दरकार नहीं है, लिंक से डाउनलोड कर लीजिए और फटाफट लेक्चर को रेफर करें। यानी क्विक तरीके से, जल्दी तरीके से अपने मैक्सिमम इंपॉर्टेंट पोर्शन को कवर करेंगे इस चैप्टर में। Is it done? नीचे आ जाइए। अब आते हैं अब टाइप्स ऑफ लेवरेज में। टाइप्स ऑफ लेवरेज में operating leverage, financial leverage and combined leverage. Contribution EBIT, EBIT या पीबीटी ऑलरेडी इसके बारे में अपने जानते हैं और रिवीजन डन है। नीचे आ जाइए, ऑपरेटिंग लेवरेज। ऑपरेटिंग लेवरेज के साथ टर्म है फिक्स्ड ऑपरेटिंग एक्सपेंस।
Fixed cost, variable cost. Fixed cost के बारे में ऑलरेडी आप जानते हैं कि सर प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं, ऑपरेशन बढ़ा रहे हैं, सेल्स बढ़ा रहे हैं, फिक्स कॉस्ट पे कोई असर नहीं है। पर वेरिएबल कॉस्ट चेंज होता है अगर आपने प्रोडक्शन, ऑपरेशन या सेल्स को बढ़ाया या घटाया। तो फिक्स कॉस्ट जैसा नाम है फिक्स रहता है, right. Variable cost fluctuates with the operation level, sales level और प्रोडक्शन लेवल। आ जाइए नीचे, स्ट्रेट अवे आते हैं इस पर्टिकुलर फॉर्मूला में। यानी ऑलरेडी हम जानते हैं कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी एक फॉर्मूला है ऑपरेटिंग लेवरेज का, पर ऑपरेटिंग लेवरेज का एक परसेंटेज वाला फॉर्मूला भी है, that is percentage change in EBIT by percentage change in sales. Percentage change in EBIT by percentage change in sales. यानी इनकम स्टेटमेंट में ऊपर से जब नीचे आते हैं, कंट्रीब्यूशन पहले ईबीआईटी बाद में, तो contribution by EBIT normal formula. वहीं पर अगर परसेंटेज वाले फॉर्मूला में जाएँ तो उल्टा चलेंगे, ईबीआईटी ऊपर सेल्स नीचे, परसेंटेज वाला आ गया। लिखकर प्रैक्टिस करो तो कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी दिमाग में सेट है। ऑपरेटिंग लेवरेज का परसेंटेज वाला फॉर्मूला बेटा क्या है? अरे मुन्ना मुन्नी बताओ जरा क्या है? Sir percentage change in EBIT by percentage change in sales. क्या है बच्चा? Percentage change in EBIT by percentage change in sales. यानी दोनों फॉर्मूला डन। ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला नॉर्मल वाला कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी, परसेंटेज वाला percent change in EBIT by percentage change in sales. Income statement का फॉर्मेट बताओ बच्चा, sales minus variable cost contribution, contribution minus fixed cost EBIT, EBIT minus interest gives you EBT, EBT minus tax gives you EAT. फटाफट दोनों फॉर्मूला लिख चुके हैं, आते हैं नीचे के तरफ। ऑलरेडी हमने आपको बता दिया fixed cost is never dependent on the actual production of sale but the variable cost is. भूलिएगा मत, फिक्स कॉस्ट चेंज नहीं होगा सेल्स के साथ और ऑपरेशंस के साथ। सर ये सम बनाना है क्या? चलो सम बना ही लेते हैं। क्वेश्चन आपको दिखा रहे हैं, क्वेश्चन स्क्रीन पे है। फटाफट एक बार क्वेश्चन को रीड करें, फिर आगे सॉल्व करते हैं। कैलकुलेटर हाथ के पास रखें, सेल्स दिया है, फिक्स कॉस्ट दिया है, यानी कंट्रीब्यूशन निकल जाएगा, ईबीआईटी निकल जाएगा, निकल जाएगा क्या? Sale, fix cost, variable cost. Definition में याद किया था ना, ऑपरेटिंग लेवरेज में कंसिस्ट करता है फिक्स कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट। नोट्स में लिखा है फिक्स कॉस्ट और variable cost. Variable cost A में है 50%, बी में है 25%, यानी सेल्स का 50%, सेल्स का 25%। क्वेश्चन देखा क्या? स्ट्रेट अवे सोल्यूशन में आओ, देखो क्या तुम्हारा यही स्ट्रक्चर बना है। गो थ्रू करो बच्चा, सेल्स क्वेश्चन से देख के लिखा, वेरिएबल कॉस्ट 50% था यहां पे, यहां पे 25% दिया है क्वेश्चन में, कंट्रीब्यूशन आ गया क्या? फिक्स कॉस्ट क्वेश्चन में दिया था, ईबीआईटी आ गया क्या? कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी फॉर्मूला है, तो हमने क्या किया, कंपनी ए का आया 2.5, कंपनी बी का आया 3। टेक 30 सेकेंड्स टाइम, फटाफट इस क्वेश्चन को देखिए। जो बनाना चाहे तेजी से बनाए, स्क्रिबल करें रफ पेपर पे, और जो देख कर रिवाइज करना चाहें देख कर रिवाइज करें। फटाफट करिएगा इस तेजी के साथ। डन है यहां तक। आते हैं अगले पार्ट की तरफ, आते हैं अब फाइनेंशियल लेवरेज के तरफ। जैसा कि आप जानते हैं फाइनेंशियल लेवरेज में के कंसेप्ट में हमने बात किया था कि अगर सर आप लोन लेते हैं, आप इंटरेस्ट पेमेंट करते हैं, interest is a tax deductible expense, तो आपका टैक्स लायबिलिटी कम हो जाता है। तो जब भी कोई कंपनी अपने कैपिटल स्ट्रक्चर में टैक्स कंपोनेंट को रखती है, इसका मतलब यह है वो फाइनेंशियल लेवरेज का एडवांटेज ले रही है। अगर कोई कंपनी टैक्स कंपोनेंट को नहीं रखती है तो भैया लैक ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज होता है। देखिए नीचे, we are talking about financial leverage का एक और नाम है trading on equity. Financial leverage का एक और नाम है ट्रेडिंग ऑन इक्विटी। दो तरह के फाइनेंशियल लेवरेज हैं, एक है पॉजिटिव फाइनेंशियल लेवरेज, दूसरा है नेगेटिव फाइनेंशियल लेवरेज। एक है पॉजिटिव फाइनेंशियल लेवरेज, दूसरा है नेगेटिव फाइनेंशियल लेवरेज। अब आप देखिए पॉजिटिव फाइनेंशियल लेवरेज या फेवरेबल फाइनेंशियल लेवरेज का मतलब हुआ when the company earn more on the asset purchase with the fund than the fixed cost of their use. यानी कंपनी का पॉजिटिव फाइनेंशियल लेवरेज तब आएगा, फेवरेबल फाइनेंशियल लेवरेज तब आएगा जब कंपनी की कमाई एसेट से ज्यादा है in comparison to fixed cost of their use. I am repeating, जब कंपनी ज्यादा कमाती है एसेट्स की मदद से in comparison to fixed cost of their use. दूसरा पार्ट आएंगे अनफेवरेबल और नेगेटिव।
अगर अपने बात करें अनफेवरेबल और नेगेटिव के बारे में तो आप देखेंगे यहां पर कॉस्ट ऑफ फंड ज्यादा है इन कंपैरिजन टू कमाई, यानी जब आपका इनकम कम है, कॉस्ट ऑफ फंड ज्यादा है, तो भैया नेगेटिव और अनफेवरेबल होगा। आ जाइए नीचे फॉर्मूला देख लेते हैं। फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला आपको ऑलरेडी क्लियर है, ईबीआईटी बाई पीबीटी। याद किया था ना परसेंटेज वाला फॉर्मूला। अगर परसेंटेज वाले फॉर्मूले में ऑपरेटिंग लेवरेज में न्यूमरेटर में था क्या, percentage change in EBIT. Revise करो, पीछे जाओ। अगर ऑपरेटिंग लेवरेज के फॉर्मूला में परसेंटेज वाला जो फॉर्मूला है उसमें न्यूमरेटर में है परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी, तो क्या फाइनेंशियल लेवरेज वाले फॉर्मूला में डिनोमिनेटर में होगा क्या? तभी ना दोनों कटेगा। याद आया क्या? एकदम परफेक्ट। यानी percentage change in EBIT denominator में percentage change in taxable income ऊपर होगा। तो यानी दो फॉर्मूला है फाइनेंशियल लेवरेज का, एक है ईबीआईटी बाई ईबीटी, दूसरा है percentage change in taxable income divided by percentage change in EBIT. फटाफट एक बार रिवाइज करें। पहला है ईबीआईटी बाई पीबीटी, लिखकर प्रैक्टिस करो बच्चा, जो लेक्चर देख रहा है वीडियो पॉज करके लिखो पहले। ईबीआईटी बाई पीबीटी, दूसरा है percentage change in taxable income divided by percentage change in operating income. क्या ये दोनों पार्ट क्लियर है? क्या आगे बढ़ा जाए? फटाफट आ जाइए नीचे, यहां पर सम नहीं बनाएंगे, ऑलरेडी हमने सॉल्यूशन आपको दे दिया है। आप अभी फॉर्मूला पे कंसंट्रेट करें ताकि क्लास के बाद आप डिटेल में रिवाइज कर पाएं। अभी बस इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, मोटी मगर छोटी बातों के बारे में बात करेंगे, मोटी और छोटी बातों के बारे में बात करेंगे, आई एम सॉरी, ताकि आप रिवीजन करते वक्त डिटेलिंग में और परफेक्ट हो पाए। स्ट्रेट अवे आते हैं अपने अगले कंसेप्ट में, फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट। यहां पर एग्जाम्पल अपने बना सकते हैं। तो पहले ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब क्या है? बचपन से पढ़ते आ रहे हैं इकोनॉमिक्स में, सर ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब है नो प्रॉफिट नो लॉस, यानी यहां पर कमाई जितनी है और खर्चा जितना है दोनों बराबर है। यहां पर कमाई जितनी है खर्चा जितना है दोनों बराबर है, यानी ईपीएस जीरो होता है। ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस, कमाई जितनी है खर्चा भी उतना है। What is the formula of financial break even point? Interest plus preference dividend divided by 1 minus tax rate. यानी कोई अगर तुमसे पूछे फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला, तुम कहोगे interest plus preference dividend 1 minus tax. लिखकर प्रैक्टिस करो बच्चा। Financial break even point equals to interest plus preference dividend divided by 1 minus tax. लिख लिया? फटाफट आ जाओ सम्स की तरफ और इसे सॉल्व करो और मुझे बताओ फाइनेंशियल लेवरेज क्या आ रहा है, फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट क्या आ रहा है। फटाफट interest plus preference dividend divided by 1 minus tax rate, financial break even point का फॉर्मूला बनाया क्या? क्या तुम्हारा आंसर 11 लाख आया? जस्ट फॉर्मूला में पुट करना है, interest plus preference dividend 1 minus tax, यानी एट रुपीज 11 लैक्स ईपीएस विल बी 0। आया क्या? Last few seconds to go, देख लो एक बार गौर से एकदम, फिर आगे चलेंगे। डन है एकदम। आते हैं अब कंबाइंड लेवरेज के तरफ। कंबाइंड लेवरेज का दो और नाम है, composite leverage, total leverage. Combined leverage के दो और नाम हैं, कॉम्पोजिट लेवरेज और टोटल लेवरेज। तो एग्जाम में अगर कॉम्पोजिट लेवरेज पूछता है यानी कंबाइंड लेवरेज है, टोटल लेवरेज पूछता है यानी कंबाइंड लेवरेज है। Formula contribution by PBT and percent change in EPS by percentage change in sales. I repeat, percentage change in EPS divided by percentage change in sales. यानी लिखिए फटाफट, एक होगा contribution by PBT, the first formula contribution by PBT, दूसरा होगा percentage change in EPS divided by percentage change in sales. आप ऑलरेडी जानते हैं OL into FL means combined leverage, operating leverage into financial leverage means combined leverage. आगे आ जाइए, स्ट्रेट अवे आते हैं on the concept of working capital leverage. Very important formula from the examination perspective. Working capital leverage, CA यानी current asset by total asset minus change in current asset. बेटा रफ पेपर में लिखो एक बार, current asset by total asset minus change in current asset, current asset by total asset minus change in current asset. फटाफट आ जाइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे और सॉल्व करिए।
यानी current asset by total asset minus change in current asset. Solve करिए और मुझे बताइए आंसर क्या आएगा। क्वेश्चन में करंट एसेट दिया है, टोटल एसेट दिया है, चेंज है 30% ऑफ देयर करंट एसेट, चेंज है 30% ऑफ द करंट एसेट। फटाफट बताइए एक्स लिमिटेड का क्या आया, वाई लिमिटेड का क्या आया, जल्दी जल्दी एकदम। Current asset by total asset minus change in current asset. कुछ कुछ किताब में प्लस दिया हुआ है, ये सही फॉर्मूला है। इज इट डन? आया क्या आंसर? अरे बेटा जल्दी जल्दी निकालो, कैलकुलेटर में रफ में निकालो बेटा, इतना टाइम नहीं है सजा सजा के लिखने का। क्या आपका आंसर सबसे पहला वाला एक्स का 0.90 आया? आया क्या? फुल स्क्रीन किया मैंने, देख लो कैसे आया। Current asset by total asset minus change in current asset, 0.90 आया क्या? आ गया क्या? बेहतरीन। दूसरा है 0.3125, 0.3125 आया क्या? आ गया होगा। स्ट्रेट अवे आते हैं अगले पार्ट की तरफ। इस इलस्ट्रेशन को इंपॉर्टेंट लिखिए, लेक्चर के बाद फुल फ्लेजेड सम बनाएंगे, यानी परसेंटेज वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करके हमको वैल्यूज निकालना है। जिस बच्चे को फॉर्मूला याद रहेगा, प्रैक्टिस किया हुआ होगा, ये सब सम पानी की तरह है, एकदम इजी। आगे बढ़िए, आ जाइए स्ट्रेट अवे। सिंप्लेक्स वाले में लिखिए इंपॉर्टेंट, यानी लेक्चर खत्म होने के बाद आप ये दोनों सम बनाएंगे एकदम याद से। आ जाइए इनडिफरेंस पॉइंट पे। इनडिफरेंस पॉइंट का फॉर्मूला लिखिए, निकालिए पेपर बच्चा। यानी एक ऐसा पॉइंट जहां पर कोई भी combination of equity and debt लो, कोई भी रेशियो ऑफ इक्विटी और डेट लो, one is to two, two is to one, three is to four, कोई भी रेशियो में लो, कोई भी कंपोनेंट में लो, आपका ईपीएस सेम आएगा, आपका ईपीएस सेम आएगा। फॉर्मूला लिख डालिए, फटाफट पेपर पेन निकालो। Again a very important concept for the upcoming examination. क्या है formula? EBIT minus interest into 1 minus T minus preference dividend into 1 plus T. लिखो बच्चा, क्या बोलता है?
EBIT minus interest into 1 minus T minus preference dividend into 1 plus T by number of shares A equals to same to same, खाली नीचे आएगा B, EBIT minus interest into 1 minus T minus preference dividend into 1 plus T. दो बार लिखिएगा ये फॉर्मूला ताकि दिमाग में पूरा बैठ जाए। फिर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे इस सम को सॉल्व करते वक्त, ध्यान दीजिएगा एकदम। दूसरी बार लिखिए, EBIT minus interest into 1 minus T minus preference dividend into 1 plus T. Numerator बता रहा हूं, repeating, EBIT minus interest into 1 minus T minus preference dividend into 1 plus T. Question में अगर प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं दिया है तो इसको जीरो पकड़ लेंगे, जबरदस्ती अज्यूम करने मत जाइएगा। अगर क्वेश्चन में नहीं दिया है प्रेफरेंस डिविडेंड तो जीरो पकड़ेंगे। क्वेश्चन में अगर इंटरेस्ट रेट नहीं दिया है यानी लोन कंपोनेंट नहीं है तो जीरो पकड़ेंगे। अपने मन से कोई वैल्यू अज्यूम मत कर लेना। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे हमने एक सम भी यहां दिया हुआ है जो कि इलस्ट्रेशन नंबर ये वाला है। तो आइए क्वेश्चन को देखते हैं, इक्वेशन बनाते हैं ताकि रिवीजन आराम से हो जाए। A new project outlay is require 400 lakh रुपया। अब एक कंपनी को बिजनेस करने के लिए 400 लाख चाहिए। अब ये 400 लाख कैसे आएंगे? या तो अपने दो पार्ट में डिवाइड कर लें, 200 इक्विटी 200 डेट। 400 को दो पार्ट में डिवाइड किया, 200 इक्विटी और 200 डेट, या फिर पूरा इक्विटी में ले लिया 400, या फिर पूरा इक्विटी में ले लिया 400। सिचुएशन नंबर 1, अगर पूरा इक्विटी 400 में लिया है, पूरा इक्विटी 400 ही ले लिया है, तो इंटरेस्ट का कोई अमाउंट होगा क्या? नहीं सर, जीरो बैठेगा। प्रेफरेंस डिविडेंड क्वेश्चन में नहीं दिया है, प्रेफरेंस डिविडेंड जीरो बैठेगा। सर जहां पर इक्विटी लोन दोनों लिया है वहां इंटरेस्ट होगा क्या? ऑब्वियस होगा सर, लोन ले रहे हैं। खाली डिफरेंस क्या होगा? डिनोमिनेटर में जहां पर खाली इक्विटी है वहां पर 40,000 इक्विटी होगा, और जहां पर इक्विटी और लोन दोनों है वहां इक्विटी आधा हो जाएगा। बिकॉज क्वेश्चन में ही बोला है ना, सिचुएशन नंबर 2 में 200 equity 200 loan. Is that clear? अब आप देखिए ईबीआईटी कैलकुलेट करना है क्वेश्चन में। रीड द क्वेश्चन नाउ, समझा दिया है मैंने, क्वेश्चन रीड करिए फिर और डिटेल में बताएंगे। क्वेश्चन रीड कर लीजिए एक बार, स्क्रीन पे है।
यानी 400 लाख का रिक्वायरमेंट है। ऑप्शन 1 खाली इक्विटी 400 ले लो, ऑप्शन 2 200 इक्विटी 200 लोन ले लो। जहां पर 400 इक्विटी है इंटरेस्ट अमाउंट जीरो होगा, जहां पर 200 इक्विटी 200 लोन है वहां पर इंटरेस्ट अमाउंट होगा। खाली डिफरेंस क्या होगा, जहां पूरा इक्विटी है 40,000 इक्विटी शेयर पकड़ेंगे, जहां पर आपका आधा है वहां पर 20,000 पकड़ेंगे। तो फॉर्मूला पता है क्या आपको? सर अभी अभी तो याद किया था ये वाला फॉर्मूला, यही यहां पर बैठा के करना है। सो ईबीआईटी मैंने एक्स पकड़ा, एक्स बैठा दिया, पहले वाले में इंटरेस्ट जीरो होगा, 40% टैक्स रेट है, सर प्रेफरेंस डिविडेंड दिया ही नहीं है तो जीरो पकड़ लिया। बनाओ इक्वेशन पहले और सॉल्व करके मुझे बताओ तुम्हारा आंसर क्या है। सॉल्व करो क्लास के साथ बच्चा, इक्वेशन आपकी आंखों के सामने है, ईबीआईटी को एक्स पकड़ा है, आवाज फॉलो करो, ईबीआईटी को एक्स पकड़ा है, पहले वाले में इंटरेस्ट नहीं होगा बिकॉज कोई आपका लोन कंपोनेंट नहीं है, जीरो, प्रेफरेंस डिविडेंड जीरो। यानी जिस बच्चे का इक्वेशन बन गया है, अगर तुमने ये सम गलत बनाया यानी तुम्हारे बचपन का पाप है, पुराना पाप है, तुम्हारा बेसिक मैथ्स क्लियर नहीं है। और फाइनेंशियल मैनेजमेंट की क्लास में बेसिक मैथ्स थोड़ी प्रैक्टिस कराएंगे रिवीजन में बच्चा। फटाफट एक बार बनाइए और देखिए क्या आया आपका आंसर। देखो एक बार, 30 सेकंड दिया मैंने, तेजी से हाथ चलाओ, क्या आंसर आया? यही वाला जो स्क्रीन पे मैंने हाईलाइट किया है, देख लो एक बार, सॉल्व करो खुद से, क्या आया बच्चा? ध्यान से करिए एकदम। डन, एकदम एकदम perfect. So with this the important concepts, formulas, छोटी मगर मोटी बातें हमने कवर कर ली है। लेक्चर खत्म होते ही जो दो सम मैंने आपको बताया, पहले उसे प्रैक्टिस करिएगा, उसके बाद इस पूरे नोट्स को रिवाइज करिएगा। जिस बच्चे के पास ये नोट्स है, हमारे रेगुलर क्लास के बच्चों के पास ऑलरेडी उनके बेस्ट फ्रेंड्स समरी कॉपी और फॉर्मूला कॉपी है, जो बड़ी मेहनत से बड़ा स्ट्रैटेजिकली हमने रेगुलर क्लास के दौरान बनाया था। और जिन बच्चों ने पूरा मेंटेन किया है, जैसे उनके मैसेजेस आते हैं, हमें समझ में आता है the effectiveness, the quality of those summary copy and formula copy. तो फटाफट एक बार दोनों सम बनाएं, इन नोट्स को रिवाइज करें, बिकॉज अगले चैप्टर हम लेके आएंगे अपने अगले सेशन में। Till then, take care, good bye and all the best.